इस वीडियो में मैं चार कॉमन मिस्टेक्स डिस्कस करूँगा जो कि स्टूडेंट्स करते हैं IIT-JEE की प्रिपरेशन में। सो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है ये और इसमें मैं ब्रीफ में और केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करूँगा। सो आप कोशिश करना कि वीडियो को एंड तक देखें, स्किप ना करें। सबसे पहली चीज़, tuition hours greater than self study hours. बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है, स्कूल जाना है, उसके बाद you know they have coaching and उसके बाद लेट अस टेक उनके कुछ ट्यूशन्स होते हैं उसमें जाते हैं एंड और at the end of the day उनके पास सेल्फ स्टडी के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं होता। ये सबसे बड़ा ब्लंडर होता है। उनको लगता है, कई बार एक मिसकंसेप्शन भी होता है कि हम समहाउ एक बार सिलेबस पूरा कर लेते हैं और फिर एंड में हम सेल्फ स्टडी करेंगे, जो कि बहुत गलत है। When you are covering a chapter, sufficient आपको प्रैक्टिस उस चैप्टर पे करनी चाहिए, नहीं तो आप चैप्टर को नहीं समझ पाएँगे। इसका एक सॉल्यूशन हो सकता है कि आप डमी स्कूल चूज करें जिससे थोड़ा टाइम सेव हो जाए, बट उसमें थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ेगा आपको कि एटलीस्ट आप एनसीईआरटी अच्छे से खुद से पढ़ लें एटलीस्ट बिफोर द एग्जाम्स, ठीक है। और इलेवेंथ में तो मतलब चलेगा, लेकिन ट्वेल्थ में थोड़ा सा आपको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा बोर्ड्स के लिए। एक और चीज़ जो जो अवॉइड करनी चाहिए वो है कि ज़्यादा ट्रैवलिंग नहीं होना चाहिए। अगर आपका कोचिंग बहुत दूर है घर से, you know एक घंटा जाना एक घंटा आना कई लोगों के लिए बहुत हेक्टिक हो जाता है और फिर दिन के एंड में थक जाते हैं और फिर प्रैक्टिस कुछ हो नहीं पाती। इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। Either then you can choose some online option, अगर बेटर ऑप्शन है ऑनलाइन में तो। और जो दूसरी सबसे कॉमन मिस्टेक है वो है कि प्रिपरेशन बहुत लेट स्टार्ट करना। कई बार लोग ट्वेल्थ में आ जाते हैं और इवन ट्वेल्थ भी जब आधी बीत जाती है देन दे प्लान कि नहीं अभी मेरे को IIT-JEE के लिए प्रिपेयर करना है, and then they start you know putting some efforts for that, जो कि बहुत ही गलत है और ना उसमें हो पाता है कुछ, you know सिलेक्शन होना इम्पॉसिबल हो जाता है वहाँ पे जाके। इम्पॉसिबल तो नहीं, but yes it is very difficult then. So मैं कहूँगा कि आप अपनी प्रिपरेशन इलेवेंथ में जो शुरू कर रहे हैं, two years is sufficient for IIT-JEE provided if you are focused from the very beginning. बिल्कुल शुरुआत से बहुत फोकस्ड होना पड़ेगा। हर यू नो हर दिन को कैसे यू नो बिताना है वो आपको पहले से प्लान करके चलना पड़ेगा। If you do like that for two years, दो साल सफिशिएंट है IIT-JEE की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। एक और भी ऑप्शन है, कुछ लोग थोड़ा पहले प्रिपरेशन शुरू कर देते हैं, you know नाइन्थ में, टेंथ में, और उससे भी थोड़ा एडवांटेज मिलता है कि इलेवेंथ ट्वेल्थ का सिलेबस एक बार आप ऑलरेडी यू नो कर चुके हैं, so when you start preparing for IIT-JEE तो आपके लिए चीज़ें ग्रेस्प करना और चीज़ें समझना आसान हो जाता है, कि वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। मेरे पास भी कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने यू नो इलेवेंथ ट्वेल्थ पहले ही पूरी कर ली, और इवन मान लो कि आप ट्वेल्थ में आने के बाद प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं, सो मैं बोलूँगा your goal should be only JEE mains, कि भाई जेईई मेंस के लिए ही फोकस करो, एडवांस के लिए प्लान ना करो, वो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि ऑलरेडी आपने इलेवेंथ यू नो और ट्वेल्थ दोनों एक साल में कवर करना है, और वो भी अगर कोई एडवांस के लेवल पे सोच रहा है तो बहुत मुश्किल होगा उसके लिए, so that he can avoid. Third जो मिस्टेक है, not having sufficient practice in each topic. भाई हर टॉपिक के लिए properly you know number of questions नहीं करना। कई बार क्या होता है कि क्लासेस अटेंड कर ली और हमें लगा कि हाँ टॉपिक समझ में आ गया है, और या फिर मॉड्यूल से कुछ क्वेश्चंस कर लिए, उसके अलावा कोई प्रैक्टिस नहीं की, नहीं वो गलत है। इवन अगर आप मान लो किसी कोचिंग आपने ज्वाइन किया है, कोचिंग के मॉड्यूल से, ठीक है आपको मॉड्यूल तो सॉल्व करना ही है, लेकिन उसके साथ एडिशनल प्रैक्टिस भी आपको करनी चाहिए, क्योंकि मॉड्यूल्स भी अपने आप में सफिशिएंट नहीं होते। उसके एंड में कई बार you know थोड़े थोड़े क्वेश्चंस मिलते हैं किसी टॉपिक पे, और किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे कई बार कई मॉड्यूल्स में क्वेश्चंस होते ही नहीं है। सो आपको कुछ और बुक्स भी you know प्रेफर करनी चाहिए प्रैक्टिस के लिए। और जो चौथी सबसे कॉमन मिस्टेक है कि एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म ना होना डाउट्स क्लियर करने के लिए। अभी क्या होता है, कई सारे कोचिंग्स में आप ज्वाइन करेंगे, आप क्लासेस कर सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, लेकिन डाउट पूछने के लिए प्रॉपर प्लेटफॉर्म नहीं होता, या तो टीचर अवेलेबल नहीं है, या फिर कई बार ऐसे भी होता है कि स्टूडेंट्स बहुत ही शाई फील करते हैं क्लासेस में पीयर प्रेशर के अंडर कि भाई कुछ लोग हैं जो कि ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्थ का पूरा पढ़ के बैठे हैं और आपको थोड़ा सा पीयर प्रेशर लग रहा है कि मैं इतना सिंपल सा क्वेश्चन पूछूँगा तो टीचर को कैसे फील होगा, तो वो भी कह सकते हो कि एक रीज़न रहता है कि हम डाउट्स नहीं पूछ पाते। और कई सारी कोचिंग्स में एक और दिक्कत रहती है कि जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी टॉपर लेवल के होते हैं उनको तो फैकल्टीज़ मिलेंगी, you know faculties के पास उनके लिए टाइम भी होगा होगा क्योंकि क्या होता है कि कोचिंग उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई ये लोग मेरे लिए अच्छी रैंक ला के देंगे, लेकिन जो एवरेज लेवल वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनको टीचर की अवेलेबिलिटी मिलना पॉसिबल होता ही नहीं है। और इवन बैचेस इतने बड़े बड़े होते हैं, हंड्रेड का बैच हो गया, वन फिफ्टी का बैच हो गया, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों की मैं बात कर रहा हूँ, और उसमें स्टूडेंट कैसे डाउट पूछ सकता है? सौ लोग एक कमरे में बैठे हुए हैं, you know teacher आगे बोल रहा है, अभी एक स्टूडेंट बहुत शाई फील करता है इसमें। छोटे छोटे बैचेस नहीं होते, बहुत भारी भारी बैचेस होते हैं। तो ये दिक्कत होती है कि one on one guidance students को नहीं मिल पाता है। ऑल्दो स्टूडेंट्स कह सकते, भाई टॉपर का मेरा मतलब ये नहीं कि आपने you know अपनी टेंथ में अच्छी सी जी पी ए लेके आए हो, उस उसका मेरा मतलब नहीं है। मेरा मतलब है कि टॉपर्स वो लोग जो कि ऑलरेडी टेंथ में ही इलेवन ट्वेल्थ का या फिर एट्थ में ही नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का कवर करके बैठे होते हैं, ठीक है, उन लोगों की बात चल रही है। और इंडिया में बहुत सारे लोग हैं ऐसे, ठीक है। I had also few students जिन्होंने ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस पूरा कर लिया है। जैसे बहुत सारी कोचिंग्स में आप देखेंगे तो बैचेस होते हैं, उसमें भी you know levels grades होते हैं, A one, A two, A three, A four और ये ए टेन, ए इलेवन ऐसे तक जाते रहते हैं। तो उसमें भी क्या करते हैं वो लोग कि टॉपर्स के कौन सा एक बैच टॉपर वाला होगा ए वन, और बाकी सारे बैचेस जनरल रहेंगे जिसमें एवरेज स्टूडेंट्स हैं सारे। और फिर क्या होगा, ए वन को तो पूरा अटेंशन और अच्छे टीचर्स मिलेंगे और बाकी सारे बैचेस के लिए प्रॉपर उनके पास टाइम होगा ही नहीं। अगर आप टीचर को you know अप्रोच करेंगे तो हार्डली आप कभी एक दो डाउट you know एक महीने में कभी पूछ लिया तो पूछ लिया, नहीं तो वो भी नहीं हो पाता है। अभी देखो मैं कैसे करता हूँ मेरी ऑनलाइन क्लासेस में।
दो टाइप के बैचेस हैं मेरे पास। एक तो बैचेस होता है कि भाई छोटे बैचेस जिनको बोलते हैं, जिसमें मैं केवल सिक्स स्टूडेंट्स तक रखता हूँ। तो छोटे बैचेस में क्या है कि थोड़ा सा ज़्यादा फोकस रहता है और और अटेंशन कह सकते हो कि स्टूडेंट्स का भी थोड़ा ज़्यादा रहता है। लेकिन अभी छोटे बैचेस सबके लिए पॉसिबल नहीं होते because they are not cost effective. उसके अलावा मेरे उससे थोड़े बड़े बैचेस होते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं, थोड़े से बड़े बैचेस होते हैं जो कि लोगों के लिए कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं और you know attention भी सफिशिएंट रहता है। सो दैट इज़ देयर. और उसमें डाउट सेशंस रेगुलरली करना, you know students के साथ इंटरेक्शन करना, देखना कि वो क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि एक्चुअली एक टीचर को ध्यान में रखना चाहिए। मेरे पास कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि ऑलरेडी एल एन या फिर फिटजी या फिर ऐसे कोचिंग्स में कोचिंग ले रहे हैं, लेकिन they you know take separate session for doubts, doubts के लिए अलग से सेशन रखते हैं क्योंकि उनके उन उनको प्रॉपर कह सकते हो कि डाउट्स के लिए स्पेस नहीं मिल पाता है। तो लेकिन वो वन ऑन वन सेशन सबके लिए पॉसिबल नहीं हो पाते क्योंकि वन ऑन वन सेशंस जो होते हैं वो कॉस्टली होते हैं, everybody can not afford them. लेकिन अभी कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म या फिर ऐसा सिस्टम तो होना चाहिए ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। सो इसलिए मैं बोलूँगा जब भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट से या फिर कहीं से भी कोचिंग ले रहे हैं तो आपको ये देखना चाहिए कि भाई क्या मैं यहाँ पे डाउट्स पूछ पाऊँगा। अभी क्या होता है कि मैंने मेरे पास कई सारे स्टूडेंट्स आते हैं, ट्वेल्थ में क्लासेस शुरू करते हैं, अब मैं उनके इलेवेंथ के जो कंसेप्ट देखता हूँ बड़े वीक होते हैं। उसके बाद ट्वेल्थ में कैसे उनके लिए क्लासेस शुरू करें, उन, उनसे वेक्टर रिजल्टेंट लेने के लिए बोलो, वेक्टर रिजल्टेंट नहीं ले पाएंगे, या फिर इंटीग्रेशन या फिर डिफरेंशिएशन, थोड़ा फंडामेंटल्स उनका चेक कर लो, काइनेमेटिक्स के कुछ बेसिक्स चेक कर लो, कुछ नहीं आता होता तो उसको लेके फिर ट्वेल्थ को कैसे शुरू करे, you know ऑलरेडी मतलब कह सकते हो कि एक तरीके से स्टूडेंट को स्टूडेंट स्पॉइल हो चुका है in one sense actually. Instagram पे मेरे को बहुत सारे टेक्स्ट आते हैं, कई सारे स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चंस के फोटोज मेरे को भेजते हैं, बोलते हैं कि सर आप सॉल्व करके भेज सकते हो क्या इसको। तो भाई देखो इतना पॉसिबल नहीं है मेरे लिए कि इतने सारे स्टूडेंट्स को केटर कर पाना कि वन ऑन वन उनके क्वेश्चंस मैं सॉल्व करके भेज सकूं, तो इसलिए मैं रिस्पॉन्ड भी नहीं करता। लेकिन at least I am planning कि भाई कुछ टाइम बाद I will make some arrangement for that also. After some time I will be starting YouTube live sessions, जिसमें मैं you know live sessions में मैं सबको अपॉर्चुनिटी दूंगा, they can ask their doubts, at least one doubt they can ask, okay, but it will take me some time for that. तो I will let you know, Instagram पे मैं आपको बता दूंगा when I will start that. Okay, thank you all, have a nice day.